नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Raghav palm analyst पर। अगर आप भी अपने पाम का एनालिसिस करवाना चाहते हैं तो मैंने अपनी सारी वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में अपना कॉन्टैक्ट नंबर छोड़ दिया है, आप उस पर संपर्क करके अपने पाम की वीडियो बनवा सकते हैं। ये एक फीमेल राइट हैंड पाम है, इनकी उम्र फोर्टी ईयर्स है और इनके कुछ बेसिक से सवाल थे। तो चलिए दोस्तों, इनके पाम का एनालिसिस करके पाम हिस्ट्री के बारे में कुछ नया सीखने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले नज़र डालेंगे तो ये हाथ में शुक्र पर्वत है। जब इस प्रकार का शुक्र पर्वत होता है, देख सकते हैं ना ही ज़्यादा अच्छा है और ना ही ज़्यादा बुरा है, एकदम मीडियम शुक्र पर्वत जैसा कि हाथ में होना चाहिए। तो ऐसे व्यक्ति को लग्जरी की इतनी ज़्यादा चाह नहीं होती, ऐसा व्यक्ति नॉर्मल लग्जरी कोई पसंद करता है, ऐसा व्यक्ति लग्जरी के लिए मेहनत करता है और एक समय पर आकर लग्जरी चीज़ों को एंजॉय भी करता है। शुक्र पर्वत पर ये जो रेखाएं ये इन्हें जीवन में बारंबार अपॉर्चुनिटी देंगी। ऐसा व्यक्ति को बार बार आगे बढ़ने के मौके मिलते रहते हैं। चंद्र पर्वत नॉर्मल है। जब ऐसा चंद्र पर्वत होता है तो व्यक्ति को दूध से बनी हुई वस्तु अच्छी लगती है, पानी अच्छा लगता है और नई नई चीज़ें करने का शौक होता है। अगर हम बाहरी मंगल की तरफ जाएंगे तो बाहरी मंगल इतना अच्छा मुझे नहीं लग रहा है। तो ये व्यक्ति की कम्युनिकेशन स्किल्स को दिखाता है कि व्यक्ति की कम्युनिकेशन स्किल्स इतनी अच्छी नहीं होती। व्यक्ति प्रॉपर व्यक्ति जब भी किसी अजनबी से मिलता है तो अपना फर्स्ट इंप्रेशन उतना अच्छा नहीं छोड़ पाता जितना कि वो चाहता है। इसी के साथ साथ ऐसे व्यक्तियों की प्रेशर हैंडलिंग कैपेसिटी इतनी अच्छी नहीं होती। ऐसे व्यक्तियों पर अगर ज़रूरत से ज़्यादा दबाव डाला जाए तो ऐसे व्यक्ति कोलैप्स हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति ज़रूरत से ज़्यादा दबाव को सहन नहीं कर पाते। इसी के साथ साथ जिस प्रकार का इनका बाहरी मंगल है तो ऐसा व्यक्ति पे अगर संघर्ष आए, अगर ज़्यादा संघर्ष आए तो ऐसा व्यक्ति तब भी कोलैप्स हो जाता है। यानी ऐसा व्यक्ति प्रेशर और संघर्ष को एक लिमिट तक ही झेल पाते हैं, उसके बाद ऐसे व्यक्ति हड़बड़ाहट में कुछ ऐसे कदम उठा लेते हैं जिसकी वजह से उन्हें नुकसान होता है। अंदरूनी मंगल की तरफ जाएंगे तो आप देखेंगे अंदरूनी मंगल नॉर्मल है तो शारीरिक ऊर्जा नॉर्मल होगी, बिना खाए पिए भी ज़्यादा देर तक काम कर पाते होंगे। फिजिकल एनर्जी ऐसे व्यक्ति में काफ़ी ठीक पाई जाती है। लेकिन अगर आप देखेंगे अंदरूनी मंगल पर इतनी सारी चिंता रेखा जब होती है, आप देख सकते हैं अंदरूनी मंगल साफ नहीं है, बहुत सारी रेखाएं हैं, तो ये व्यक्ति को चिंतित स्वभाव देती है। ऐसा व्यक्ति जब भी खाली बैठता है तो हर वक्त चिंता सताती रहती है। ऐसे व्यक्ति की डेली लाइफ भी अच्छी नहीं रहती। डेली बेसिस पर कोई ना कोई टेंशन, कोई ना कोई चिंता ऐसे व्यक्ति को हमेशा सताती ही रहती है और ऐसा व्यक्ति कभी भी फ्री माइंडेड नहीं बैठ पाता। तो इन लाइंस की वजह से इनकी मेंटल हेल्थ पर काफ़ी बुरा इफेक्ट पड़ा होगा। मानसिक तनाव, परेशानी, टेंशन, डिप्रेशन, ऐसी थोड़ी बहुत चीज़ें ऐसे व्यक्ति को हमेशा सताती रहती हैं।
गुरु पर्वत बहुत अच्छा है। जब हाथ में इतना अच्छा गुरु पर्वत होता है तो व्यक्ति धार्मिक पाया जाता है। जिस भी धर्म को फॉलो करते होंगे उस धर्म के भगवान में बहुत ध्यान होगा, काफ़ी धार्मिक किस्म के व्यक्ति होंगे। इसी के साथ साथ जिस प्रकार का इनका शुक्र पर्वत है और गुरु पर्वत है, एक अच्छा कॉम्बिनेशन बनता है। तो जब इस प्रकार का कॉम्बिनेशन बनता है तो व्यक्ति की वैवाहिक जीवन काफ़ी अच्छा जाता है, काफ़ी बढ़िया जाता है। अपने जीवन साथी के साथ विचारों में मतभेद नहीं होते, तालमेल काफ़ी अच्छा होता है, एक दूसरे को समझने वाले होते हैं। इसी के साथ साथ बुरे से बुरे समय में भी एक दूसरे का साथ निभाते हैं। ऐसे व्यक्ति के मित्र एवं रिश्तेदार भी काफ़ी अच्छे पाए जाते हैं और परेशानी के समय ऐसे व्यक्ति के रिश्तेदार और मित्र भी उसका साथ नहीं छोड़ते। अगर शनि पर्वत की तरफ जाएं तो आप देखेंगे, शनि पर्वत पर आप देखेंगे बहुत सारी रेखाएं हैं सीधी खड़ी। शनि पर्वत की तरफ जाएंगे तो आप देखेंगे कि हाथ में इस प्रकार सीधी खड़ी रेखाएं हैं, तीन से चार रेखाएं हैं। तो ये शो करती है कि व्यक्ति अपनी वृद्धावस्था में काफ़ी अच्छा पैसा कमाता है। फाइनेंशियल प्रॉब्लम व्यक्ति को अपनी वृद्धावस्था में नहीं झेलनी पड़ती। इसी के साथ साथ अगर हम देखेंगे तो चार लाइनों के साथ साथ एक FISH का साइन भी हाथ में काफ़ी बढ़िया बन रहा है। जब इस प्रकार का FISH का साइन बनता है, वो भी शनि पर्वत पर, तो सबसे पहले तो व्यक्ति को फाइनेंशियल स्टेबल बनाता है। ऐसे व्यक्ति को अपनी खासकर अपनी वृद्धावस्था में कोई भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम नहीं आती। जितना ये अब कमा रहे होंगे उससे काफ़ी ज़्यादा ये अपने बुढ़ापे में कमाएंगे, बुढ़ापा इनका एकदम आनंद में जाएगा। इसी के साथ साथ जब शनि पर्वत पर FISH साइन बन जाता है तो व्यक्ति की पर्सनैलिटी में शनि के प्रभाव आते हैं, यानी ऐसा व्यक्ति धर्म का साथ देने वाला होता है। ऐसे व्यक्ति झूठ नहीं बोलना चाहता और झूठ बोलने वाले लोगों से ऐसे व्यक्ति को नफरत होती है। सदैव धर्म एवं न्याय चाहने वाले की ऐसे व्यक्ति की पर्सनैलिटी पाई जाती है। ऐसा व्यक्ति हमेशा सत्य का साथ देने वाला होता है। अगर शनि पर्वत पर FISH का साइन पाया जाए इतना अच्छा, तो ऐसे व्यक्ति को शनि से रिलेटेड चीज़ों में बिजनेस करने में बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। अपने जीवन में सर्वोत्तम लाभ ऐसे व्यक्ति इन सारी चीज़ों से उठाते हैं। बिजनेस जैसे कि स्टील से रिलेटेड कोई भी बिजनेस हो गया, आयरन से रिलेटेड कोई बिजनेस हो गया, मशीनरी से रिलेटेड कोई बिजनेस हो गया, लोहे से रिलेटेड कोई बिजनेस हो गया, ऐसा व्यक्ति अगर शनि से रिलेटेड चीज़ों में बिजनेस करे तो ऐसे व्यक्ति को बहुत ज़्यादा पैसा मिलता है। ऐसा व्यक्ति इन सारी चीज़ों से बिजनेस करके करोड़पति भी बन सकता है, या फिर कोई लीगल वर्क भी कर सकते हैं तो उसमें भी बहुत ज़्यादा इनको प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा। किसी भी लीगल वर्क को अगर ये करेंगे तो उसमें भी इनको बहुत ज़्यादा पैसा कमाने के चांसेस बढ़ जाएंगे। सूर्य पर्वत पर अगर हम आएंगे तो सूर्य पर्वत पर भी एक से ज़्यादा रेखा है और इसी के साथ साथ इनके सूर्य पर्वत पर एक बहुत बढ़िया सा स्क्वायर का साइन भी बन रहा है। जब इस प्रकार का स्क्वायर का साइन सूर्य पर्वत पर बन जाता है तो ऐसे व्यक्ति अगर इम्पोर्ट एक्सपोर्ट से रिलेटेड कोई बिजनेस करे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। देखिए दोस्तों, इस हाथ में एक चीज़ तो साफ हो गई, शनि पर्वत अच्छा है और सूर्य पर्वत पर स्क्वायर का साइन, यानी अगर ये स्टील का बिजनेस करते हैं जिसमें स्टील का इंपोर्ट एक्सपोर्ट होगा या फिर आयरन का कुछ मशीन से रिलेटेड जिसका इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम होगा, तो ये अपने जीवन में सर्वोत्तम लाभ उठाएंगे। देखिए दोस्तों, शनि पर्वत अच्छा है, सूर्य पर्वत पर स्क्वायर का साइन है। तो इसका मतलब सूर्य पर्वत पर स्क्वायर का साइन इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस करवाता है। तो अगर ये अपने जीवन में किसी भी स्टील से रिलेटेड सामान का इंपोर्ट एक्सपोर्ट करते हैं, कोई भी मशीनरी से रिलेटेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस करते हैं तो तो अपने जीवन में सर्वोत्तम लाभ उठाने वाले हैं। तो स्टील से रिलेटेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस या फिर आयरन से रिलेटेड इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस या फिर मशीनरी से रिलेटेड किसी भी चीज़ के इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का बिज़नेस करेंगे तो अपने जीवन में सर्वोत्तम लाभ उठाएँगे। सूर्य रेखा संघर्ष के बाद सफलता देती है तो एक समय के संघर्ष के बाद इनको सफलता ज़रूर मिली होगी या फिर मिलने वाली होगी। बुद्ध पर्वत। बुद्ध पर्वत पर अब देखेंगे दो तीन सीधी खड़ी रेखाएँ ये व्यक्ति को बिज़नेस माइंडेड बनाती हैं। ऐसा व्यक्ति अगर बिज़नेस अगर जॉब भी कर रहा होता है तो बिज़नेस में काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट होता है, बिज़नेस करने की चाह होती है और बिज़नेस करने का मौका मिलने पर ऐसे व्यक्ति बिज़नेस भी करते हैं। इसी के साथ साथ व्यक्ति की वाणी भी कड़वी नहीं होती। पिंकी फिंगर की तरफ़ अगर हम जाएँगे तो आप देखेंगे कि पिंकी फिंगर सूर्य की उंगली के फ़र्स्ट लाइन तक नहीं पहुँच रही। जब इस प्रकार का कॉम्बिनेशन हाथ में बनता है तो ऐसे व्यक्ति को मनी मैनेजमेंट नहीं आता, यानी यानी कब पैसे को किस तरह इन्वेस्ट करना है, कितना अपने पास बचा के रखना है, कितना संभालना है, कितना किसको देना है, ये सारी चीज़ें। यानी मनी से जुड़ा मैनेजमेंट ऐसे व्यक्ति को नहीं आता। ऐसे व्यक्ति के हाथ में अगर पैसा होगा तो उसे मैनेज नहीं कर पाते और वो जल्दी जल्दी खर्च भी हो जाता है। तो मैंने एडवाइस दूँगा कि अपना कमाया पैसा अपने हाथ में रखकर अपनी फैमिली में किसी को रखने को दिया करें, जिससे कि वो पैसा सेव होगा और आगे चलकर इनको उससे बचत भी होगी। अगर ये कभी भी इन्वेस्टमेंट करें तो अपने हाथ से ना करें, किसी और के हाथ से करवाएँ तो उसमें इनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। सूर्य की उंगली छोटी है तो ये व्यक्ति को रिस्की नहीं बनाती, ऐसा व्यक्ति डरता है। अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट करने पर भी ऐसे व्यक्ति में काफ़ी डर रहता है। ऐसा व्यक्ति अपने पैसे को कहीं पर लगाने में, कहीं इन्वेस्ट करने में दस से बारह बार सोचता है और तब भी मना कर देता है। ऐसे व्यक्ति रिस्क उठाने से काफ़ी ज़्यादा घबराते हैं और रिस्की नेचर ऐसे व्यक्ति का नहीं पाया जाता। गुरु की उंगली देखेंगे काफ़ी बड़ी है तो ये व्यक्ति को ईगो प्रॉब्लम देगी। छोटी छोटी बातों का जल्दी बुरा मान जाता है, अगर कोई सामने वाला मजाक भी कर जाए तो उसको सीरियस ले जाते हैं और मजाक के वे में नहीं लेते तो ईगो प्रॉब्लम थोड़ी बहुत ऐसी व्यक्ति में होती है। हाथ का आकार देखेंगे तो रेक्टेंगल है। जब इस प्रकार का हाथ का आकार होता है तो ऐसा व्यक्ति खाली बैठना पसंद नहीं करता, व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती होता है। रेखाओं की तरफ़ चलेंगे तो आप देखेंगे कि ये इनकी हृदय रेखा है और ये गुरु पर्वत की तरफ़ जा रही है। जब इस प्रकार की हृदय रेखा होती है जो गुरु पर्वत की तरफ़ जाए तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी ज़्यादा दयालु होता है, देवदूत टाइप का नेचर होता है, सबका भला चाहते हैं, किसी का बुरा नहीं चाहते ऐसे व्यक्ति।
इसी के साथ साथ देखेंगे तो एक रेखा निकलकर मंगल की तरफ़ जा रही है इस प्रकार से। तो व्यक्ति को गुस्सा देती है। ऐसे व्यक्ति शॉर्ट टेम्पर्ड होते हैं और कभी कभी छोटी बातों पर भी जल्दी गुस्सा आ जाता है। इस प्रकार की चीज़ें और अपने से छोटी उम्र वाले व्यक्ति को ऐसे व्यक्ति ज़्यादा चिल्लाते हैं, ज़्यादा परेशान करते हैं। इस प्रकार का नेचर ऐसे व्यक्ति का ज़रूर होता है। ये रेखा आप देखेंगे, इस रेखा की वजह से ऐसा व्यक्ति सेवाभावी होता है और अपने मित्रों एवं रिश्तेदारों को पैसा देता है जो कि वापस लौट कर नहीं आता। ये रेखा माँ बाप की सेवा करने वाले के हाथ में होती है और इस रेखा की वजह से ऐसा व्यक्ति जब भी खाली बैठता है तो थोड़ा दुखी होता है, लेकिन बाद में अपने आप को संभाल लेता है। मस्तिष्क रेखा की तरफ़ जाएँगे तो आप देखेंगे कि मस्तिष्क रेखा यहाँ से निकली और यहाँ तक ये काफ़ी बढ़िया जा रही है। जब इस प्रकार की मस्तिष्क रेखा होती है तो ऐसा व्यक्ति काफ़ी इंटेलिजेंट होता है। हर चीज़ को बोलने से पहले अपने दिमाग में नाप तोल लेते हैं। हर चीज़ को ऐसे व्यक्ति को पता रहता है कहाँ पर क्या बोलना है, कहाँ पर क्या नहीं बोलना, इस प्रकार की चीज़ें। दिमागी क्षमता ऐसे व्यक्ति की काफ़ी अच्छी पाई जाती है। अगर हम चलें इनकी जीवन रेखा की तरफ़ तो आप देखेंगे कि जीवन रेखा शुरुआत में नहीं है तो बचपन में थोड़ा बहुत स्ट्रगल, फैमिली प्रॉब्लम्स या फिर फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ा होगा। उसके बाद जब जीवन रेखा निकली है तो एक ही रेखा ऊपर की तरफ़ जा रही है, गुरु पर्वत की तरफ़। जब इस प्रकार का कॉम्बिनेशन बनता है हाथ में तो ऐसा व्यक्ति अपने जी अपने जीवन में हमेशा इंप्रूव करता है। जैसे जैसे उम्र बढ़ती जाएगी अपने लिविंग स्टैंडर्ड को बढ़ाते जाएँगे। अगर ऐसा व्यक्ति आज इतना कमा रहा है तो कल उससे ज़्यादा ही कमाता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन में हमेशा इंप्रूवमेंट होता है। अगर हम ध्यान से देखेंगे तो एक राहु रेखा ने काटा इनके जीवन में लगभग थर्टी फाइव थर्टी फाइव में एक राहु रेखा है। फिर एक राहु रेखा ने इनकी जीवन रेखा को काटा लगभग फोर्टी थ्री में। दोस्तों, इनके हाथ में राहु रेखा ज़्यादा है, काफ़ी बड़ी बड़ी है, यानी बीच बीच में जो मैं एज बता रहा हूँ उसमें इनको काफ़ी ज़्यादा नुकसान देकर जा सकती है। हेल्थ ख़राब हो सकती है या फिर पैसे का नुकसान भी हो सकता है। आप देखेंगे फिर एक राहु रेखा ने काटा लगभग फिफ्टी टू में, फिर एक राहु रेखा ने काटा फिफ्टी फाइव में, फिर एक और राहु रेखा है जो कि जीवन रेखा को काट रही है लगभग फिफ्टी एट में, और फिर एक राहु रेखा है लगभग सिक्सटी टू में। ये जो मैंने एज बताई है, इस एज में ऐसे व्यक्ति को पैसे का नुकसान जा सकता है, हेल्थ प्रॉब्लम आ सकती है या फिर फैमिली प्रॉब्लम आ सकती है, स्वास्थ्य से संबंधित परेशानी या फिर परिवार में कोई दिक्कत आ सकती है। एक मंगल रेखा भी है तो इन राहु रेखाओं का प्रभाव काफ़ी कम कर देगी मंगल रेखा। इतनी बड़ी मैं परेशानी बता रहा हूँ उतनी नहीं, लेकिन छोटी परेशानी तो ज़रूर आएगी।
बीच बीच में तनाव रहेगा इनके जीवन में, जो ये रेखा बता रही है, जीवन रेखा को बार बार काट रही हैं। और लगभग सिक्सटी फाइव में एक बड़ा ऑफशूट है, लेकिन इसको राहु रेखा बार बार काट रही है तो इसका प्रभाव भी इतना अच्छा नहीं पड़ पाएगा। बाकी इनकी जीवन रेखा अच्छी चलती जा रही है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। लेकिन ये जो मैंने बताई, इनमें इनको सावधान रहना होगा। ये जो रेखा है, जो इनकी जीवन रेखा को काट रही है, धन रेखा को भी काट रही हैं, यानी जीवन में तो परेशानी आएगी ही आएगी, पैसे से रिलेटेड भी परेशानी ज़रूर आएगी। अगर धन रेखा की तरफ देखेंगे तो धन रेखा काफ़ी अच्छी चलती जा रही है। बीच में एक और धन रेखा जुड़ी, यानी बाहरी लोगों का सपोर्ट काफ़ी अच्छा मिला होगा, या फिर पैसा कमाने घर से दूर गए होंगे, या फिर कोई ऐसा काम करा होगा कि जिससे दूर का पैसा इनके पास आए। लेकिन फिर धन रेखा पर कट लगे। ये धन रेखा है, आप देखेंगे एक राहु रेखा ने इसको यहाँ पर काटा, ये तो शुरुआती एज में ही इसको काट दिया है, लगभग मेरे हिसाब से थर्टी में इनको एक आर्थिक नुकसान गया होगा। फिर थर्टी फोर में एक और कट लग रहा है। फिर बाद में आप देखेंगे एक धन रेखा और चली, लेकिन उसको भी काट दिया। फिर थर्टी एट में एक और कट लग रहा है, फिर हल्का सा कट फोर्टी टू में लग रहा है और एक बड़ा कट फोर्टी फाइव में लग रहा है। यानी इस एज में पैसे का नुकसान जाएगा, आर्थिक नुकसान जाएगा, कहीं पैसे का इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वो नुकसान में जा सकता है। इस प्रकार की चीज़ें ऐसे व्यक्ति के साथ ज़रूर होती हैं। हाथ में अपॉर्चुनिटी है, काफ़ी ज़्यादा है आगे बढ़ने की, लेकिन जितनी अपॉर्चुनिटी है उतना ही हाथ में संघर्ष भी इन राहु रेखाओं की वजह से हो रहा है। तो राहु रेखाओं की रेमेडी इनको बिल्कुल करनी होगी, मैं रेमेडीज दूंगा, उन्हें करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा देखने को मिल जाएगा। इसी के साथ साथ हाथ में मनी ट्रायंगल का निर्माण भी हो रहा है, यानी नुकसान खाते खाते भी इतना पैसा तो जोड़ लेंगे कि बुढ़ापा आनंद में चला जाएगा और बुढ़ापे में फाइनेंशियल दिक्कत नहीं आएगी। हाथ की तीनों रेखाओं को देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा डार्क हैं, तो ये व्यक्ति को मोटापा देती है। ऐसा व्यक्ति में मोटापा रहता ही है, अगर ऐसा व्यक्ति एक्सरसाइज करता है तो कुछ समय के लिए पतला होता है, लेकिन फिर बाद में मोटा हो जाता है। तो इनको वेट से रिलेटेड प्रॉब्लम भी आई होगी, वजन नहीं घटता होगा, इस प्रकार की चीज़ें ऐसे व्यक्ति के साथ ज़रूर होती हैं। बाकी मैंने इस पूरे पाम का एनालिसिस कर दिया है। पाम की हाईलाइट यही थी कि हाथ में अपॉर्चुनिटी है लेकिन उतना ही संघर्ष है। मैं रेमेडीज़ दूंगा, उन्हें करेंगे तो काफ़ी ज़्यादा इनको रिलीफ मिलेगा। शनि पर्वत पर, शनि पर्वत पर एक बढ़िया सा फिश का साइन है, तो बहुत बढ़िया इनका बुढ़ापा जाने वाला है। इसी के साथ साथ अगर शनि से रिलेटेड चीज़ों का बिजनेस करेंगे तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, और शनि से रिलेटेड चीज़ों में भी अगर उन चीज़ों का इम्पोर्ट एक्सपोर्ट करेंगे तो बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होगा।
वैसे हाथ में कोई भी मेजर प्रॉब्लम नहीं है, छोटी मोटी दिक्कत इनके जीवन में आएंगी, उनकी रेमेडीज़ करेंगे तो वो भी थोड़ी कम हो जाएंगी। तो मैंने इनके पाम का एनालिसिस पूरा कर दिया है। मैं आशा करता हूँ कि इनको उनके सवालों के जवाब मिल गए होंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। अपना रिव्यू कमेंट सेक्शन में ज़रूर छोड़ दें। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।